नमस्कार, News Hindi TV channel में आपका स्वागत है। अगर इस चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE कर दीजिए। दोस्तों, सुंदर दिखने की चाह में महिला की हुई इतनी बुरी हालत। इसे इस तरह भी समझ सकते हैं कि महिला कोमा जैसे ही स्थिति है, क्योंकि वेजिटेटिव स्टेट और कोमा में बस यही अंतर है कि वेजिटेटिव स्टेट में व्यक्ति होश में रहता है। वेजिटेटिव स्टेट में मरीज को ये भी पता नहीं चलता है कि इसके आसपास क्या हो रहा है, वो केवल जिंदा लाश की तरह ही होता है। 32 साल की सबीना अब्बास 4 साल से बहुत बुरी हालत में हॉस्पिटल में भर्ती है। इसकी ये हालत नोज जॉब और लाइपोसक्शन करने के बाद हुई है। महिला सुंदर दिखना चाहती थी और इसके लिए उसने एक प्राइवेट क्लिनिक से ये दोनों प्रोसीजर कराए थे। 2017 में एक डॉक्टर ने इसका लाइपोसक्शन को और राइनोप्लास्टी का एक साथ की। इस दौरान 4 मिनट के लिए उसके दिल ने भी काम करना बंद कर दिया था। इसके बाद क्लिनिक ने उसे एक हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दिया गया। लाइपोसक्शन एक ऐसी सर्जरी है जिसमें शरीर के किसी हिस्से में जमा हुए फैट को हटाया जाता है। वहीं राइनोप्लास्टी नाम को मनचाहे आकार में ढालने के लिए की जाती है। मिरर यूके के रिपोर्टर के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान ही तुर्की के अंताल्या प्रांत की सबीना वेजिटेटिव स्टेट में भी चली गई। तब से ही वो न कुछ सुन सकती है ना ही समझ सकती है। सबीना के पति अपने पत्नी की ऐसी हालत के लिए क्लिनिक को जिम्मेदार ठहराते हैं। उन्होंने क्लिनिक के प्लास्टिक सर्जरी और एनेस्थेसियोलॉजिस्ट के खिलाफ शिकायत भी दर्ज कराई है। सबीना 2 बच्चों की मां है और उसके उस हालत में पहुंचने के बाद से उनके पति और बच्चों की ज़िंदगी बहुत मुश्किल हो गई है। रुस्तम कहते हैं कि 4 सालों से हमारी ज़िंदगी नरक बन गई है। मेरे 6 और 4 साल के बच्चे अपनी मां के घर आने का इंतज़ार कर रहे हैं। अस्पताल मेरी पत्नी को छुट्टी देना चाहते हैं, लेकिन मैं उसे ऐसी हालत में ऐसे घर ले जाऊं। रुस्तम की क्लिनिक है, इसके खिलाफ कानूनी लड़ाई जारी है।